नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel Khushhal Zindagi में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महाशिवरात्रि के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि महाशिवरात्रि के व्रत के दिन आपको किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए और किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अगर आप नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो हिंदू धर्म में महाशिवरात्रि का खास महत्व है और इस दिन भगवान Shiv की पूजा की जाती है और इस बार महाशिवरात्रि का पर्व एक मार्च को पड़ रहा है और इस दिन पूरे विधि विधान से भगवान Shiv की आराधना की जाती है। साथ ही इस दिन Shiv भक्त व्रत भी रखते हैं और महाशिवरात्रि के दिन व्रत रखने के कुछ खास नियम होते हैं जिनका पालन करना काफ़ी ज़रूरी होता है। और ऐसे में अगर आप भी महाशिवरात्रि का व्रत रखने जा रहे हैं तो आपको ध्यान रखना होगा कि इस दौरान क्या खाएं और क्या ना खाएं। तो सबसे पहले मैं बात कर लूँगी कि महाशिवरात्रि के दिन आपको किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। सबसे पहला, व्रत में मांसाहार और भारी भोजन खाने से पूरी तरह परहेज़ करना चाहिए। दूसरा, शिवरात्रि के व्रत के भोजन में प्याज और लहसुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तीसरा, जिन लोगों को गैस या एसिडिटी की समस्या होती है वो व्रत के दिन चाय और कॉफ़ी का सेवन कम से कम करें। चौथा, व्रत में साधारण नमक का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, इसकी जगह पर सेंधा नमक डालें। पांचवा, व्रत में शराब पीने से बचें। अब मैं बात कर लेती हूँ कि शिवरात्रि के दिन आपको किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए। सबसे पहला, आप अनार या संतरे का जूस पी सकते हैं, ऐसा करने से शरीर में पानी की कमी नहीं होगी। दूसरा, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं ताकि डिहाइड्रेशन की समस्या का सामना ना करना पड़े। चौथा, व्रत के दिन आप मखाने और मूंगफली को हल्के घी में फ्राई करके इसमें सेंधा नमक मिलाकर खा सकते हैं। पांचवा, इस दिन आप गाजर या लौकी की खीर बनाकर भी खा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो के बस इतना ही और इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है कि महाशिवरात्रि के दिन आपको क्या चीज़ खानी चाहिए और किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए या फिर किन चीज़ों का आपको परहेज़ करना चाहिए। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। और साथ ही साथ मैं अपने चैनल पर शॉर्ट्स वीडियो भी अपलोड करती हूँ तो आप प्लीज़ उन्हें भी सपोर्ट करिएगा। और आज की इस वीडियो के बस इतना ही और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और अपना ध्यान रखें।